तो दोस्तों अभी अभी एयर इंडिया का वेबसाइट ने नवंबर का भी फ़्लाइट का लिस्ट शेड्यूल जारी कर दिया है, जो कि आपको मैं इस वीडियो में पूरा डिटेल्स बताने वाला हूं कि कौन सा कंट्री में इंडिया से फ़्लाइट ऑपरेट होने वाला है, चालू होने वाला है। तो देख लेते हैं सऊदी अरबिया का भी नाम जोड़ा गया नवंबर में या नहीं जोड़ा गया है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं 30 नवंबर 2020 तक का फ़्लाइट का शिफ्ट यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो चेक कर लेते हैं कि नवंबर में सऊदी अरब के लिए भी फ़्लाइट ऑपरेट करने वाला है या नहीं। तो दोस्तों जैसे कि मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ, जैसे मैं खोला आप लोग के सामने में यहाँ पे आपको दिख रहा है, और मैं जैसे खोल रहा हूँ तो दोस्तों यहाँ पे सितंबर का बता रहा है। उसके बाद जैसे नीचे आएंगे तो ये देखिए अक्टूबर का आ जाएगा ये पूरा। दोस्तों ये 30 अक्टूबर, यहाँ पे देखिए सितंबर अक्टूबर आ गया। अक्टूबर के बाद दोस्तों अब नवंबर आने वाला है। तो नवंबर में हम देख लेते हैं कि इंडिया से सऊदी अरबिया के लिए फ़्लाइट है क्या नहीं है, जोड़ा जा गया है या नहीं जोड़ा गया है नवंबर में। तो जैसे दोस्तों नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद यहाँ पे आप ये पूरा अक्टूबर में जाने वाला फ़्लाइट है, जो कि इंडिया से ओमान, कतार, बहरीन बहुत सारा कंट्री जाने वाला है। उसी में देख लेते हैं नवंबर में क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हैदराबाद से मस्कट के लिए फ़्लाइट है, जो आप फिर से दोस्तों 1 नवंबर को दिल्ली से 1 नवंबर को मस्कट की फ़्लाइट है। ऐसे ही दोस्तों यहाँ पे आपको कुवैत की फ़्लाइट है, मस्कट की फ़्लाइट है। और नीचे आ जाते हैं दोस्तों, नीचे देखिए नवंबर को 18 नवंबर को कुवैत की फ़्लाइट है हैदराबाद से, फिर मुंबई से फ़्लाइट है, फिर दिल्ली से ओमान की फ़्लाइट है, फिर दिल्ली से कुवैत की फ़्लाइट है, फिर चेन्नई से मस्कट की फ़्लाइट है, फिर दिल्ली से मस्कट की फ़्लाइट है। ये नवंबर में ये फ़्लाइट सब चलने वाला है दोस्तों इंडिया से। अब हम देख लेते हैं सऊदी अरबिया का। दोस्तों उसमें मुझे नाम नहीं दिखा, नवंबर में भी सऊदी अरबिया का नाम नहीं जोड़ा जा रहा है। फिर दोस्तों नीचे आपको दिखा देता हूँ नवंबर का और लिस्ट नीचे दिया गया है, और बहुत सारा फ़्लाइट का भी ये देखिए बहुत सारा कंट्री में ऑपरेट करने वाला है। लेकिन दोस्तों जब हम नीचे आते हैं और जब यहाँ पे जब आप आ जाओगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे मुझे दिख रहा है और 27 नवंबर को लखनऊ से देखिए मस्कट से, मस्कट ओमान से मुंबई की फ़्लाइट है। मतलब ओमान से जाने वाला और इंडिया से आने वाला फ़्लाइट कब है नवंबर में, ये पूरा डिटेल्स अब भी जो एयर इंडिया ने शेयर कर दिया और बता दिया है कि भैया इस देश में अगर जाना है तो ये फ़्लाइट का टिकट आप देख देख के बुकिंग कर सकते हैं और उस देश में जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसमें सऊदी अरबिया का नाम नवंबर में आपको दिख रहा है तो देख लीजिए, लेकिन मुझे नहीं दिख रहा है। तो सऊदी अरबिया का नाम नवंबर में भी नहीं जोड़ा गया, ये आप खुद देख सकते हैं यहाँ पे। तो यही था दोस्तों अपडेट।